नमस्कार, मैं प्रज्ञा धाधर, तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकार देश की स्वास्थ्य सुविधाओं पर लगातार जोर दे रही है। इसके लिए तमाम योजनाओं के साथ साथ हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी तेजी से काम हो रहा है। इसी कड़ी में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने जानकारी देते हुए बताया है कि साल 2014 से लेकर अब तक देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या दोगुनी हो गई है और अब सरकार देश के हर जिले में एक क्रिटिकल यूनिट ला रही है। वहीं एमबीबीएस सीट की बढ़ोतरी पर उन्होंने कहा कि पिछले नौ वर्षों में एमबीबीएस की सीट एक लाख सात हजार हो गई है। जिंदगी भर बगावती तेवर अपनाने वाली बांग्लादेशी राइटर तस्लीमा नसरीन का मानना है कि उनके जिन देशवासियों को फलस्तीनियों के खिलाफ अत्याचार की चिंता है, उन्हें अपने ही देश में अल्पसंख्यकों की दुर्दशा की उतनी ही फिक्र करनी चाहिए। तस्लीमा नसरीन ने कहा कि जब और जहां कहीं भी उन्हें नाइंसाफी नजर आएगी, उसके लिए खिलाफ संघर्ष करते रहना ही उनका कर्तव्य है। आज नवरात्रि का दूसरा दिन है, जहां पूरे देश में इस पर्व को धूमधाम से मनाया जा रहा है, जहां राजनेता भी इस पर्व की शुभकामनाएं देश विदेश के लोगों तक पहुंचा रहे हैं, जिसमें एक नाम भारत के प्रधानमंत्री का भी है, जो सोशल मीडिया के जरिए नवरात्र जैसे बड़े पर्व की शुभकामनाओं को देश की जनता तक सोशल मीडिया के जरिए पहुंचा रहे हैं। जी हां, उन्होंने ट्विटर पर एक वीडियो साझा किया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। माँ से प्रार्थना है कि देश भर के मेरे परिवारजनों को हर चुनौती का सामना करने का साहस और सामर्थ्य प्रदान करे। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने आईसीसी क्रिकेट world cup 2023 में इतिहास रच दिया है। अफगान लड़ाकों ने मौजूदा वर्ल्ड चैंपियन इंग्लैंड की टीम को उनहत्तर रन से हराकर विपक्षी टीमों को मैसेज भेजा है कि आने वाले मुकाबलों में वे हसमतुल्लाह शाहिदी की अगुवाई वाली टीम को हल्के में लेने की भूल न करें। क्रिकेट के भगवान कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर ने अफगानिस्तान के युवा बॉलिंग ऑलराउंडर अजमतुल्लाह उमरजई की जमकर तारीफ की है। सचिन ने इस पेसर की तुलना भारतीय टीम के पूर्व पेसर प्रवीण कुमार और भुवनेश्वर कुमार की की है। नेता प्रतिपक्ष vijay kumar sinha ने रविवार कहा कि बिहार की महागठबंधन सरकार पूरी तरह विफल हो गई है और विफलता को छुपाने के लिए जाति के नाम पर अनाप शनाप बयानबाजी दिला रही है। देश के संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति पर जाति के नाम पर टिप्पणी कर जेडीयू ने अपना विविध चेहरा उजागर कर दिया है। विकास, नई सोच, आधुनिकता और ज्ञान विज्ञान की बात करने वाले बिहार के इंजीनियर मुख्यमंत्री ने अपने दल से प्रधानमंत्री की जाति पर आक्षेप कराकर यह सिद्ध कर दिया है कि ये जातिवादी सोच और सिद्धांत को ही मानते हैं। इनके दल ने उनके मुखौटे को उजागर कर दिया है। ग्लोबल कॉफी चेन स्टारबक्स के स्पेशल ड्रिंक्स की रेसिपी और मेन्यू ऑनलाइन लीक हो गया है। ये इन्फॉर्मेशन अब तेजी से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वायरल हो रही है। ये कोई पहला एम्प्लॉय नहीं है जिसने अपनी कंपनी की जरूरी इन्फॉर्मेशन को किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर शेयर किया हो। पहले भी कई एम्प्लॉयज जिन्हें कंपनी ने फायर किया था, उन्होंने टिकटॉक पर जाकर मेन्यू रिवील कर दिया था। इस साल स्टारबक्स के स्पेशल कॉफी के दीवानों को अपनी पसंदीदा ड्रिंक से जुड़ी सारी जानकारी मिल गई है। टीम इंडिया का स्टार विकेटकीपर बल्लेबाज kl rahul इन दिनों शानदार फॉर्म में है और उन्होंने हाल फिलहाल ही में टीम इंडिया के लिए कई शानदार पारियां खेली और इसके साथ ही टीम इंडिया को जीत की दहलीज तक पहुंचाया है। kl rahul के इन पारियों को देखने के बाद ही यह महसूस होता है कि उनके अंदर एक लीडर भी छिपा हुआ है और यह, यह सही समय है जब उन्हें टीम इंडिया की कमान सौंप देनी चाहिए। इसी को ध्यान में रखते हुए टीम इंडिया के मौजूदा कप्तान रोहित शर्मा उन्हें अपनी देखरेख के अंदर ग्रूम कर रहे हैं और कई मौकों पर उन्हें टीम की कमान भी सौंप रहे हैं।
उत्तर प्रदेश के बांदा में राष्ट्रीय बौद्ध चेतना द्वारा आयोजित राष्ट्रीय बौद्ध महोत्सव के कार्यक्रम में पहुँचे स्वामी प्रसाद मौर्य ने मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि भारत पाकिस्तान का बंटवारा जिन्ना की वजह से नहीं बल्कि हिंदू महासभा की वजह से हुई थी। उन्होंने कहा कि हिंदू राष्ट्र की बात करने वाले देश के दुश्मन हैं। इससे पहले उन्नीस सौ सैंतालीस में भी हिंदू राष्ट्र की बात उठी थी और यह बात हिंदू महासभा ने उठाई थी, जिसके अध्यक्ष वीर सावरकर थे। तब भारत पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था। भारत पाकिस्तान का बंटवारा जिन्ना की वजह से नहीं, हिंदू महासभा की वजह से हुआ था। तमिलनाडु सरकार के खेल मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने भारत में खेले गए भारत पाकिस्तान विश्व कप क्रिकेट के दौरान पाकिस्तानी खिलाड़ी पर की भीड़ द्वारा की गई हुटिंग और जय श्री राम के नारे लगाने की बेहद कड़ी आलोचना की है। उन्होंने कहा कि भारत अपनी खेल भावना और आतिथ्य के लिए प्रसिद्ध है। हालाँकि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में पाकिस्तान के खिलाड़ियों के साथ किया गया व्यवहार अस्वीकार्य और बेहद निम्न स्तर का है। खेलों से देशों को एकजुट किया जाता है। खेल सच्चे भाईचारे को बढ़ावा देते हैं। इसका उपयोग नफरत फैलाने के लिए करना बेहद निंदनीय है। दिल्ली एनसीआर के लोगों को रैपिड एक्स में सफर करने का सपना जल्द पूरा होने वाला है। देश की पहली रैपिड एक्स को प्रधानमंत्री झंडी दिखाएँगे। उद्घाटन का कार्यक्रम लगभग तय हो गया है। इस सप्ताह दिल्ली एनसीआर के नाम खास उपलब्धि होने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गाजियाबाद के वसुंधरा में रैपिड एक्स रेल का उद्घाटन करेंगे। इसके बाद वो जनसभा को भी संबोधित करेंगे। सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री बीस अक्टूबर को रैपिड एक्स की सौगात देने जा रहे हैं। देश के सबसे बड़े सरकारी बैंक SBI ने करोड़ों ग्राहकों के लिए अलर्ट जारी किया है। दरअसल SBI की यूपीआई सर्विस पिछले तीन दिन से काम नहीं कर रही है, जिसके चलते बैंक के करोड़ों यूपीआई यूजर्स को परेशानी का सामना करना पड़ रहा। हाल ही में बैंक ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर इस बात की जानकारी दी है कि उनका यूपीआई सिस्टम थोड़ा वीक है और लोगों को इससे पेमेंट करने में दिक्कत भी आ सकती है। भारतीय जनता पार्टी के सांसद निशिकांत दुबे ने तृणमूल कांग्रेस सांसद महुआ मोइत्रा को तत्काल निलंबित करने की मांग की है। उन्होंने आरोप लगाया है कि टीएमसी सांसद ने संसद में व्यवसायी दर्शन हीरानंदानी से सवाल पूछने के लिए रिश्वत ली। दुबे ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखकर उन पर संसदीय विशेषाधिकार के उल्लंघन का आरोप लगाया है। मोइत्रा ने कहा कि वह किसी भी जांच का स्वागत करती हैं। बिहार में डेंगू का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है। प्रदेश के विभिन्न जिलों से डेंगू की वजह से लोगों की मौतों की खबर सामने आ रही है। बढ़ते आंकड़ों से लोगों के बीच दहशत का माहौल है। आंकड़ों की बात करें तो पिछले चौदह दिनों में चार हजार से ज्यादा डेंगू के मामले सामने आ चुके हैं। वहीं चौबीस घंटे के डाटा पर नजर डालें तो तीन सौ पचपन नए मामले सामने आए हैं। हांगझू एशियाई खेल में स्वर्ण पदक जीतने से पहले अपने लगातार खराब प्रदर्शन से भाला फेंक खिलाड़ी अन्नू रानी इतनी परेशान हो गई थी कि उन्होंने खेल को अलविदा कहने का मन बना लिया था। अन्नू ने कहा, इस साल मैंने बहुत संघर्ष किया है। मैं विदेश में अभ्यास करने गई थी, सरकार से जिद करके विदेशी कोच से सीखने गई थी, लेकिन मेरा प्रदर्शन गिर गया। पूरा साल खराब हो चुका था। एक के बाद एक हार प्रतियोगिता में खराब प्रदर्शन हो रहा था। मैंने एशियाई खेलों से पहले सोच लिया था कि मैं खेल छोड़ दूंगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जाति पर सवाल उठाए जाने से बिहार भाजपा हमलावर तेवर में है। पार्टी पार्टी के शीर्ष नेताओं ने कहा कि प्रधानमंत्री की जाति के बारे में बिहार सरकार और सत्तारूढ़ दल जदयू के लोग जो भ्रम फैला रहे हैं, उनका भ्रम पूरी तरह से निराधार है, तथ्यहीन है। पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा कि मुद्दा विहीन विपक्ष प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पिछड़ी जाति और उनके माता पिता की गरीबी का मजाक उड़ा रहा है। उनमें सरकार के कल्याणकारी फैसलों पर बात करने की हिम्मत नहीं है।
प्राइवेट सेक्टर के आईसीआईसीआई बैंक ने आई फाइनेंस लॉन्च किया है। इसके जरिए बैंक ग्राहक अपने सेविंग्स और करंट अकाउंट्स का डिटेल्स देख पाएंगे। खास बात है कि इसका इस्तेमाल किसी भी बैंक के ग्राहक कर पाएंगे। आई फाइनेंस को आईसीआईसीआई बैंक ने अकाउंट एग्रीगेटर इकोसिस्टम को लाभ उठाकर पेश किया है। आई फाइनेंस का फायदा ग्राहक I mobile pay app, retail entertainment banking, corporate internet banking और इंस्टाबिज के जरिए उठा सकते हैं। इसराइल और हमास के बीच छिड़े युद्ध के संबंध में इंटरनेट पर जमकर झूठा प्रचार अभियान शुरू हो गया है। इस मौके पर बहुत लोग वीडियो गेम की क्लिप और युद्ध की पुरानी इमेज पोस्ट कर रहे हैं। फर्जी सूचनाओं के इस युद्ध में व्यक्तियों के साथ सरकारें भी शामिल है। अधिकतर देश सेना तैनात कराने से पहले अपने दुश्मनों को गुमराह करने के लिए हर संभव तरीके अपनाते हैं। दरअसल युद्ध की पुरानी रणनीति के तहत सूचना का स्रोत हमले का पहला निशाना होता है। सरकारें सामान्य तौर पर टेलीकॉम डेटा और संचार नेटवर्कों की निगरानी करती है। वर्ल्ड कप में श्रीलंका से जीत के बाद पाकिस्तानी बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान ने अपना शतक गाजा के लोगों को समर्पित किया, जिसके बाद विवाद खड़ा हो गया। इसी संदर्भ में सोशल मीडिया पर अब कहा जा रहा है कि भारतीय तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज ने 14 अक्टूबर को पाकिस्तान से मिली जीत को इजरायल को समर्पित किया है। ऐसा दावा करने वाले लोग सिराज के नाम पर बने एक ट्विटर हैंडल से किए गए ट्वीट को स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं। के कारोबार से जुड़े हितधारकों को सरकार ने आखिरी अल्टीमेटम दिया है। इन्हें सरकार ने आगामी 17 अक्टूबर तक खाद्य मंत्रालय की वेबसाइट पर अपने स्टॉक का खुलासा करने की आखिरी चेतावनी दी है। सरकार ने कहा है कि ऐसा नहीं करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। खाद्य मंत्रालय ने 23 सितंबर को एक आदेश जारी कर सभी चीनी हितधारकों को आदेश दिया था कि वे उसकी वेबसाइट पर साप्ताहिक रूप से अपने स्टॉक का स्टेटस बताएं। चीनी हितधारकों में थोक विक्रेता, खुदरा विक्रेता, बड़े खुदरा विक्रेता और प्रोसेस करने वाले शामिल हैं। इसराइल और गाजा स्थित आतंकी संगठन हमास के बीच भीषण जंग जारी है। 7 अक्टूबर को इसराइल में अचानक घुसकर किए गए हमलों में कई इजरायली लोगों की जान चली गई थी, जिसके बाद इसराइल गाजा में भारी बमबारी करके बदला ले रहा है। अब आतंकियों की खैर नहीं है। इस बीच लेबनान ने भी इसराइल पर कई रॉकेट दाग दिए और फिर इजरायली सेना ने पलटवार करते हुए भारी गोलाबारी की है। ऐसे में लेबनान और इसराइल बॉर्डर पर United Nation peace making force को तैनात किया गया है, जिसमें कई भारतीय सैनिक भी शामिल हैं। मणिपुर की राज्यपाल अनुसुईया उइके को शुक्रवार को इम्फाल में ज्ञापन सौंपने जाते समय 10 विपक्षी दलों के कार्यकर्ताओं की पुलिस से झड़प हो गई। उखरूल टाइम्स की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि कोई बड़ी अप्रिय घटना नहीं हुई और पार्टी कार्यकर्ताओं ने अपना ज्ञापन दे दिया। ज्ञापन में कहा गया है कि राज्य सरकार जातीय संकट के कुछ पहलुओं को पर्याप्त रूप से संबोधित करने में विफल रही है। जम्मू कश्मीर में बीते 11 अक्टूबर को अग्निवीर योजना के तहत भर्ती जवान अमृतपाल सिंह की मौत हो गई थी। उनके अंतिम संस्कार के दौरान सेना द्वारा गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिए जाने पर विपक्षी दलों ने हैरानी व्यक्त की है। एनडीटीवी के मुताबिक सेना ने एक बयान में कहा है कि चूंकि सिंह की मौत का कारण खुद की बंदूक से चली गोली है, इसलिए मौजूदा नीति के अनुसार कोई गार्ड ऑफ ऑनर या सैन्य अंतिम संस्कार प्रदान नहीं किया गया है। मणिपुर के चूड़ाचांदपुर में मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट की अदालत ने मेईतेई लिपुन संगठन के प्रमुख प्रमोद सिंह के खिलाफ गैर जमानती गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। The hills journal की रिपोर्ट के अनुसार कुकी समूह ने आरोप लगाया है कि मेईतेई लिपुन संगठन अरामबाई तेंगोल की तरह मणिपुर में हिंसा भड़का रहा है। हालांकि संगठन ने इन आरोपों से इनकार किया है।
जम्मू कश्मीर में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के कार्यान्वयन में अनियमितताओं के संबंध में आईएएस अधिकारी अशोक कुमार परमार के आरोपों पर उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के प्रशासन ने जवाब दिया है। जम्मू कश्मीर प्रशासन के एक प्रवक्ता ने कहा कि अकाट्य तथ्यों और आंकड़ों की गहन जांच परमार द्वारा सीबीआई को लिखे पत्र में किए गए आधारहीन दावों को झुठलाती है, जिनमें बीमा अनुबंधन में अनियमितता को आरोप लगाया गया था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा इजरायल फिलिस्तीन युद्ध पर केंद्र सरकार के रुख के विपरीत किसी भी गतिविधि के खिलाफ चेतावनी देने के कुछ दिनों बाद सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में कथित तौर पर फिलिस्तीन का समर्थक करके शत्रुता को बढ़ावा देने के आरोप में बीते शनिवार को हमीरपुर के एक मौलवी को गिरफ्तार किया गया है। दिल्ली में द्वारका में शुक्रवार को हुई सनसनीखेज डकैती के सिलसिले में तीन लोगों को रविवार को गिरफ्तार किया गया। लुटेरा गिरोह के सदस्यों ने खुद को ईडी अधिकारी बताकर एक व्यक्ति का अपहरण करने के बाद उससे तीन करोड़ रुपए लूट लिए थे। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान हरियाणा के गोहाना निवासी अमित उर्फ जॉली, रोहित उर्फ अश्विन और दिल्ली के बवान निवासी मनीष के रूप में हुई है। सेना ने रविवार को कहा कि अग्निवीर अमृतपाल सिंह ने संतरी ड्यूटी के दौरान खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली और उनके अंतिम संस्कार सैन्य सम्मान के साथ नहीं किया गया, क्योंकि खुद को पहुंचाई गई चोट से होने वाली मौत के मामले में ऐसा सम्मान नहीं दिया जाता है। सेना ने इस बात पर जोर दिया है कि वह सैनिकों के बीच इस आधार पर भेदभाव नहीं करती कि वे अग्निपथ योजना के कार्यान्वयन से पहले या बाद में सेना में शामिल हुए थे। ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने रविवार को दावा किया था कि उसकी त्योहारी season sale the big billion days के पहले आठ दिनों के दौरान एक दशमलव चार अरब ग्राहक उसकी साइट पर आए। फ्लिपकार्ट ने एक बयान में कहा, उपभोक्ताओं की खरीदारी भावनाओं में समग्र वृद्धि को दर्शाते हुए इस सेल के दसवें संस्करण के शुरुआती दिन और अन्य सात दिनों में रिकॉर्ड एक दशमलव चार अरब ग्राहक आए। हमास और इसराइल के संघर्ष में अभी तक उनतालीस सौ से अधिक लोगों की जान जा चुकी है। तनाव बढ़ता जा रहा है। इसी बीच संयुक्त राष्ट्र और विश्व स्वास्थ्य संगठन का हमास के प्रति हमदर्दी दिखाने पर यूएन में इसराइल के राजदूत गिलाद एर्दान ने जमकर निशाना साधा। उन्होंने पूछा, आपका गुस्सा तब कहाँ था जब हमास के आतंकवादियों ने इसराइल में बच्चों की हत्या की, महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया और जिंदा बचे लोगों को बंधक बना लिया। केंद्र सरकार के पायलट केस के तहत अगले एक साल में इमरजेंसी केयर रिस्पांस सिस्टम से लैस करने के लिए देश के पांच जिलों में से बिहार के भी इस जिले का चयन किया गया है, जो कि गया है। इस बात की जानकारी राज्य के स्वास्थ्य अधिकारियों के द्वारा दी गई है। बता दें कि आपातकालीन देखभाल प्रतिक्रिया प्रणाली के लिए मॉडल विकसित करने के लिए भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली और बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा सहयोग किया जा रहा है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोहम्मद फहीम, ननू गोलू कुमार, धनंजय कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, संदीप यादव, प्रिंस कुमार, संजय यादव, अनवर करीम खान, नौसद अंसारी, अर्जुन राम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके जिले के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कौन से हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।